yoga kranti parivar के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हमेशा की तरह एक बार पुनः मैं आप सभी के सामने लेकर आया हूं योग का एक नया वीडियो। लेकिन शुरुआत करने से पहले आप सभी से कहना चाहूँगा कि यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तब आप सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी करें, क्योंकि योग में आने वाली वैकेंसी की जानकारी सर्वप्रथम हम आप तक पहुंचाते हैं। योग की सारी अपडेट सर्वप्रथम हम आप तक पहुंचाते हैं। UGC NET की तैयारी हो, YCB की तैयारी हो या अन्य कोई प्रिपरेशन हो जो कि योग से संबंधित है, तो वह भी हम आपको करवाते हैं। आज हम बात करने वाले हैं वेद, उपनिषद और प्रस्थानत्रयी के अंतर्गत प्रस्थानत्रयी की। आज का पहला प्रश्न है, वेदांत दर्शन के तीन आधार हैं। महर्षि बादरायण कृत ब्रह्मसूत्र, उपनिषद और श्रीमद् भगवद गीता। यहाँ पर वेदांत दर्शन के तीन आधार हैं, उनके बारे में बताया गया है। आप सबको मालूम होना चाहिए, जो प्रस्थानत्रयी होता है उसमें ब्रह्मसूत्र, उपनिषद और श्रीमद् भगवद गीता आती हैं। अभी तक मैं आपको उपनिषद के बारे में बता चुका हूं, आगे आने वाले समय में वेद के बारे में भी बताऊंगा। श्रीमद् भगवद गीता के बारे में तो पूरी की पूरी डिटेल हम देने वाले हैं। आज का दूसरा प्रश्न, तीनों को एक साथ मिलाकर प्रस्थानत्रयी कहा जाता है। जो तीन हैं उनको एक साथ मिलाकर प्रस्थानत्रयी कहा जाता है, जो कि अभी मैंने आपको बताया। आज का तीसरा प्रश्न, वाचस्पति मिश्र के समय में बादरायण जी को व्यास भी कहा जाने लगा था। आपको मालूम होना चाहिए, वाचस्पति मिश्र के समय में जो बादरायण जी हैं उनको व्यास भी कहा जाता था। ब्रह्मसूत्रकार बादरायण महाभारत के वेदव्यास जी से भिन्न थे, यह भी आपको मालूम होना चाहिए, दोनों भिन्न भिन्न थे। आज का पांचवा प्रश्न, बादरायण जी प्रत्यक्ष, अनुमान, उपमान तथा शब्द या श्रुति को प्रमाण मानते थे। बादरायण जी के अनुसार प्रत्यक्ष, अनुमान, उपमान तथा शब्द या श्रुति को प्रमाण माना जाता था। आज का छठवां प्रश्न, ब्रह्म सूत्र को वेदांत सूत्र या शारीरिक मीमांसा सूत्र भी कहा जाता है। ब्रह्मसूत्र के अन्य नाम आपसे पूछे जा सकते हैं, तो ब्रह्मसूत्र को अन्य किन नामों से जाना जाता है वह यहाँ पर बताया गया है कि ब्रह्मसूत्र को वेदांत सूत्र, शारीरिक मीमांसा सूत्र भी कहा जाता है। आज का सातवां प्रश्न, ब्रह्मसूत्र का प्रतिपाद्य विषय ब्रह्म विचार है। आज का आठवां प्रश्न, ब्रह्मसूत्र को ब्रह्मसूत्र कहा जाता है क्योंकि इसमें ब्रह्म सिद्धांत की व्याख्या हुई है। ब्रह्मसूत्र को ब्रह्मसूत्र क्यों कहा जाता है उसके बारे में आपको मालूम होना चाहिए, क्योंकि ब्रह्म सिद्धांत की व्याख्या की गई है इसलिए इसको ब्रह्मसूत्र कहा जाता है। आज का नौवां प्रश्न, ब्रह्मसूत्र को वेदांत सूत्र कहा जाता है क्योंकि वेदांत दर्शन ब्रह्म सूत्र से प्रतिफलित हुआ है। यदि आपने पुराने वीडियो नहीं देखे हैं तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख लीजिएगा। आज का दसवां प्रश्न, ब्रह्मसूत्र रचना का मूल उद्देश्य उपनिषदों के विचार में सामंजस्य लाना है। आज का ग्यारहवां प्रश्न, इस समय जो ब्रह्मसूत्र हैं उसमें शंकराचार्य के अनुसार कुल 555 सूत्र हैं। इस समय पर जो ब्रह्मसूत्र हैं उसमें शंकराचार्य जी के अनुसार 555 सूत्र हैं। आज का बारहवां प्रश्न, जैमिनी ने मीमांसा सूत्र में तथा शांडिल्य ने भक्ति सूत्र में बादरायण जी के नाम का उल्लेख किया है। आपको मालूम होना चाहिए, जैमिनी जो थे उन्होंने मीमांसा सूत्र में तथा शांडिल्य जी जो थे उन्होंने भक्ति सूत्र में बादरायण जी के नाम का उल्लेख किया हुआ है। आज का तेरहवां प्रश्न, ब्रह्मसूत्र में चार अध्याय हैं, समन्वय, अविरोध, साधन और फल। ब्रह्मसूत्र में चार अध्याय हैं, उनके नाम यहाँ पर बताए गए हैं, समन्वय, अविरोध, साधन और फल। आज का चौथा प्रश्न, सॉरी चौदहवां प्रश्न, ब्रह्मसूत्र के पहले अध्याय की विषय वस्तु ब्रह्म विषयक विचार, दूसरे अध्याय की विषय वस्तु प्रथम अध्याय की बातों का तर्कों द्वारा पुष्टिकरण तथा विरोधी दर्शनों का वर्णन, तीसरे अध्याय की विषय वस्तु साधना से संबंधित, चौथे अध्याय की विषय वस्तु मुक्ति के फलों से संबंधित। यहाँ पर आपको मालूम होना चाहिए कि ब्रह्मसूत्र के कौन से अध्याय में किस बात का वर्णन किया गया है, क्योंकि प्रश्न पूछा जा सकता है। आज का पंद्रहवां प्रश्न, बादरायण जी के ब्रह्मसूत्र पर अद्वैत मत, वैष्णव मत, शैव मत, शाक्त मत तथा आर्य समाज मत के भाष्य उपलब्ध हैं। बादरायण जी के ब्रह्मसूत्र पर कौन-कौन से भाष्य उपलब्ध हैं, इसके बारे में यहाँ पर बताया, आप याद कर लीजिएगा, एक कॉपी पर नोट कर लीजिएगा। यहाँ prasthantrayee के अंतर्गत गीता भी आता है, उपनिषदों के बारे में मैं बता चुका हूँ, लेकिन गीता भी आता है। तो गीता जो है वह हम अलग से पढ़ने वाले हैं, पूरी गीता आपके सिलेबस में है, इसलिए यहाँ पर अलग से नहीं बताया गया। दो वीडियो बनाने का कोई मतलब नहीं था। अगर आप पीडीएफ लेना चाहें तो ले सकते हैं। अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।